एग्जाम्पल सिक्स हो गया, एक और एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल सेवन। मान लिया ऐसे दे रखा है limit x tending toward zero one minus cos x into cos two x whole divided by x square. ये क्वेश्चन है। फिर वही सेम कहानी, सबसे पहले जल्दी जल्दी चेक करो अपने आप। एक्स अगर जीरो हो गया तो कॉस जीरो वन होता है, ये भी वन होता है, वन इंटू वन वन हो गया, तो वन माइनस वन न्यूमरेटर में जीरो हो गया तो ये भी जीरो हो गया, तो जीरो बाई जीरो का फॉर्म है। चलो पहला चीज तो जीरो बाई जीरो का फॉर्म है। अब इसको सॉल्व किया, सॉल्व कैसे करें इसका, सॉल्व कैसे करें, तो उसके लिए ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। उसके लिए तो क्या बोलते हैं, मैनिपुलेशन करना पड़ेगा। और मैनिपुलेशन कैसे करें तो वो कैसे भी कर सकते हो। उसमें से जैसे I would say method one तो ये हो गया कि हमने क्या किया, इसमें कॉस एक्स एक अलग से सब्ट्रैक्ट किया और एक ऐड किया, minus cos x into cos two x whole divided by x square. ये ठीक है, ये हमने घटाया और जोड़ दिया, ठीक है। अब हमारे दिमाग में ये कैसे आ गया, ये करना है, तो वो सब प्रैक्टिस से होगा। एक तो ट्रिग्नोमेट्री में प्रैक्टिस करोगे, दूसरा भी लिमिट के भी क्वेश्चंस अगर लगाओगे तो you learn these kind of manipulations. अच्छा, मैं इसको देखूं तो वन माइनस कॉस एक्स तो हमें पता है इसका तो एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, तो अगर इसके डिनोमिनेटर में मेरे को एक्स स्क्वायर मिल जाए तो ये पूरा स्टैंडर्ड फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। उसका मतलब क्या है कि मैंने इसको तो एक फंक्शन की तरह ट्रीट किया, इसको दूसरे फंक्शन की तरह ट्रीट किया। ये मान लिया एफ हो गया, ये जी हो गया, तो ये एफ प्लस जी लिखा हुआ है, तो क्या इसको सेपरेट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। वापस Algebra of LIMITS में हमने ये बोला था कि एफ को अलग कर दिया और जी को अलग कर दिया, अगर राइट हैंड साइड कोई इनडिटर्मिनेट फॉर्म ना बने तो, ठीक है। और उसी टाइम पे फिर हमने ये भी बोला था कि मान लीजिए नहीं पता लग रहा कि इनडिटर्मिनेट फॉर्म है या नहीं है, राइट हैंड साइड मतलब ब्रेक करने के बाद जो एक्सप्रेशंस आ रहे हैं वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म है या नहीं है, अलग अलग करने के बाद इनडिटर्मिनेट फॉर्म कौन सा आ सकता है, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी का आ सकता है। तो उस टाइम पे इफ यू कैन रिकॉल हमने ऐसे बोला था कि मान लिया शुरू में नहीं पता लग रहा कि है या नहीं है, तो कोई बात नहीं, करते जाओ, आगे जाके अगर दोनों के आंसर सेपरेटली निकल आए ये ठीक है तो फिर कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मान लिया आगे जाके हम स्टक हो जाएं, यहाँ पे भी एक्स, एक्स का टर्म बच जाए, यहाँ पे भी एक्स का टर्म बच जाए और दोनों को मिलाने की जरूरत पड़े तो ऐसे नहीं कर सकते। अगर सेपरेट कर दिया एक बार तो वापस एक्स के टर्म्स को नहीं मिला सकते, this we have already said.
ये तो एक चीज़ हो गया। दूसरा फिर वहीं पे हमने ये भी बोला था कि मान लिया एफ प्लस जी में हमें ये पता लग जाए कि एफ एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है, एफ का लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, तो हमें जी की तरफ देखने की जरूरत भी नहीं है कि वो एग्जिस्ट कर रहा है या नहीं कर रहा, वो करे ना करे, एफ अगर एग्जिस्ट कर गया तो इतना सफिशियंट है। तो यहाँ पे जैसे अगर one minus cos x upon x square लिखा है तो इसका तो मेरे को पता है स्टैंडर्ड फॉर्मूले से इसका वैल्यू हाफ आ जाएगा, तो दूसरे वाला एग्जिस्ट करे ना करे कोई फर्क नहीं पड़ता, सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। इसको हम ऐसे ही बोल सकते हैं आगे पूरे लिमिट के चैप्टर के लिए कि मान लिया मैं कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहा हूँ और मेरे को पता लगा कि बड़ा सा एक्सप्रेशन आ गया न्यूमरेटर में, प्लस प्लस लिखा हुआ है, माइनस माइनस लिखा हुआ है, प्लस माइनस कुछ ऐसे लिखा हुआ है, और मेरे को ये पता लग जाएगा कि ये पर्टिकुलर टर्म और डिनोमिनेटर मिलके एडजस्ट कर जाएगा, तो ऐसे कर सकते हैं उसको सेपरेट निकाल दिया, जो एडजस्ट कर जाए उसको बाहर निकाल दो, बाहर निकाल दो मतलब ब्रेक करके अलग अलग कर दिया, तो उससे क्या होगा, क्वेश्चन लेस कम्बरसम होगा, मतलब बड़े बड़े भयंकर टर्म नहीं दिखाई देंगे, इसलिए, ठीक है। Enough of talking. One minus cos x हमने अलग कर दिया, जो दूसरा ये वाला टर्म है इसमें दिख रहा है कि हमारा कॉस एक्स कॉमन आ जाएगा और कितना बचेगा, one minus cos two x whole divided by x square, ये हो गया। इसकी जगह तो अब हाफ आ गया, तो this will be half plus limit x standing toward zero. अब इसमें आ गया ये कॉस एक्स प्रोडक्ट में है, अब ये तो एक सेपरेट क्वेश्चन हो गया, ये सेपरेट क्वेश्चन हो गया। अब जब पहला क्वेश्चन की तरफ देखो ही मत तो केवल दूसरा लिमिट देखो कि ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो जो बाहर कॉस एक्स लिखा हुआ है वो तो प्रोडक्ट फॉर्म में है, और एक्स अगर जीरो को जा रहा है तो उसका वैल्यू वन भी आ जाएगा, तो उसकी जगह वन लिख सकते हैं। अगर प्रोडक्ट फॉर्म में और वैल्यू जीरो नहीं आ रहा है तो लिख सकते हैं। ये वाली चीज़ जो है मैं बार बार बोल रहा हूँ कि प्रोडक्ट फॉर्म में और वैल्यू जीरो नहीं आ रहा है तो लिख सकते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। और कम से कम as far as I remember इस चैप्टर में अभी तक मैंने सौ बार तो बोल ही दिया होगा कम से कम। अच्छा, आगे अब क्या बचा, आगे बचा one minus cos two x. तो ये तो हमारा स्टैंडर्ड फॉर्मूला था, इसमें हमें क्या चाहिए कि ये जीरो को जाना चाहिए, वन माइनस करके लिखा होना चाहिए, वन माइनस कॉस करके लिखा होना चाहिए, कॉस के आगे जो ब्रैकेट में टर्म लिखा है वो जीरो को जाना चाहिए, और जो टर्म लिखा है उसी का स्क्वायर नीचे होना चाहिए। अगर ऐसे है तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला लगा के उसको हाफ लिख सकते हैं। तो यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पे डिनोमिनेटर में क्या लिखा है, केवल एक्स स्क्वायर लिखा है, और हमें क्या चाहिए, टू एक्स का होल स्क्वायर चाहिए, मतलब फोर एक्स्ट्रा चाहिए, तो हमने फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, डिवाइड कर दिया। ये एक्स नहीं है, मल्टीप्लिकेशन का साइन है। तो अब क्या हो गया, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूले से हाफ हो गया, तो आंसर कितना आ जाएगा, हाफ प्लस हाफ इंटू जो ऊपर फोर ये लिखा है, तो दो दो, आंसर कितना आ गया, फाइव बाई टू। ठीक है, यही आंसर, सॉरी यही आंसर। किस क्वेश्चन का आंसर है, इस क्वेश्चन का, one minus cos x cos two x, इसका आंसर है।
ओके, मेथड टू भी लिख सकते हैं। हमने क्या बोला कि मैनिपुलेशन और भी तरीके से हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि लिमिट का क्वेश्चन एक ही तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। कुछ क्वेश्चंस में there may exist alternate method. जैसे अगर मेरे को ये क्वेश्चन दिखाया जाए और अगर मेरे को थोड़ा बहुत ट्रिग्नोमेट्री आता है तो मेरे दिमाग में one of the obvious thought क्या होगा कि ये तो कॉस ए कॉस बी करके लिखा हुआ है, तो चलो फॉर्मूला अप्लाई करके देखते हैं कॉस ए कॉस बी वाला। तो वो फॉर्मूला क्या होगा, limit x is turning towards zero, one minus cos, एक बार तो जोड़ दिया थ्री एक्स प्लस एक बार घटा दिया cos x whole divide by two, क्योंकि टू नहीं है, cos A plus B plus cos A minus B upon two हो गया, तो वो ये लिखा गया डिवाइडेड बाई एक्स स्क्वायर। ठीक है, दिस इज इक्वल्स टू, इस दो को हमने एलसीएम लेके हटा दिया, हटा दिया मतलब बाहर निकाल दिया, तो जो बाहर निकाल दिया वो ये आ गया, और एलसीएम लेने की वजह से क्या होगा कि ये वाला वन जो है वो टू बन जाएगा, तो टू माइनस फिर ये टर्म और ये term, two minus cos three x minus cos x whole divided by x square, ये हो गया। ठीक है, अब इस टर्म को देख के मेरे को क्या याद आना चाहिए कि अगर मेरे को स्टैंडर्ड फॉर्मूला लगाना है तो वन माइनस कॉस से स्टैंडर्ड फॉर्मूला बन जाएगा। और क्या होता है कि जो कॉस के आर्ग्यूमेंट में होता है उसका स्क्वायर हमें डिनोमिनेटर में चाहिए होता है, तो आर्ग्यूमेंट में तो यहाँ रेस्पेक्टिवली थ्री एक्स और एक्स है, तो उसका स्क्वायर जो होगा वो एक्स स्क्वायर टाइप आएगा, कांस्टेंट वॉन्स्टेंट भी आएगा वो तो बाद में एडजस्ट हो जाएगा, बट एक्स स्क्वायर आएगा, एक्स क्यूब वगैरह नहीं आएगा, एक्स एच फोर नहीं आएगा, एक्स स्क्वायर चाहिए। तो इस दो को हमने क्या किया, ब्रेक कर दिया, वन प्लस वन करके लिख दिया, एक वन को इसके साथ क्लब कर दिया, दूसरे वन को इसके साथ क्लब कर दिया और ब्रेक कर दिया। तो ऐसा करने से क्या होगा कि अलग अलग लिमिट एडजस्ट कर जाएगा, limit x is turning toward zero, एक वन के साथ तो हमने लिख लिया cos three x divided by x square ऐसे, प्लस फिर limit x is turn toward zero और one minus cos x divided by x square, ये आ गया। ठीक है, तो ये तो सीधा ही सीधा फॉर्मूला आ गया, ये वाला चीज तो सीधा ही स्टैंडर्ड फॉर्मूले से कितना हो गया, हाफ। पहले वाले केस में जो कॉस का आर्ग्यूमेंट है वो जीरो को जा रहा है तो आंसर मिला हाँ, बट उसी का स्क्वायर नीचे होना चाहिए, तो थ्री एक्स का स्क्वायर चाहिए नीचे, तो नाइन एक्स स्क्वायर चाहिए, तो हमने क्या किया, नौ से मल्टीप्लाई कर दिया और डिवाइड कर दिया। तो अब क्या हो गया कि ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला बन गया, इतना पार्ट ना, ये स्टैंडर्ड फॉर्मूला बन गया। तो इसकी जगह क्या लिखा जाएगा, हाफ। तो आंसर कितना हो जाएगा, एक तो ये बाहर वाला हाफ तो ये हो गया, ठीक है, यहाँ से नाइन बाई टू, दूसरे से वन बाई टू, तो nine by two plus one by two ten by two हो गया। टेन बाई टू मतलब फाइव हो गया, और जो बाहर हाफ लगा है उसकी वजह से फाइव बाई टू, तो फाइव बाई टू ही आंसर हो गया। ऊपर भी ऐसे ही फाइव बाई टू ही निकला था ये, यहाँ पे भी कितना हो गया फाइव बाई टू। ये हमारा क्या हो गया सो कॉल्ड दूसरा मेथड, इसको हम बोल सकते हैं दिस इज मेथड टू।